गाइस आज हमारे हाथ में है स्मार्टफोन इंडस्ट्री का सबसे बेहतरीन स्मार्टफोन। जी हाँ गाइस, मैं बात कर रहा हूँ iphone 13 Pro Max की। iphone की तरफ से लॉन्च किया गया सबसे लेटेस्ट कलर है सिएरा ब्लू कलर। मैंने इस स्मार्टफोन को फर्स्ट टाइम ही हाथों में पकड़ा है, तो मैं अपना एक्सपीरियंस आपके साथ इस वीडियो में शेयर करूंगा। नमस्कार दोस्तों, मैं हर्ष हाजिर हूं आप सभी के सामने एक बार फिर से new time and new technology के साथ। हर जगह पर iphone 13 Pro Max का स्टॉक अवेलेबल नहीं है, लेकिन जहां पर अवेलेबल है मैं आपके लिए वीडियो तुरंत से लेकर आया हूं। अगर आप दिल्ली के आसपास रहते हैं या फिर दिल्ली में भी रहते हैं और आप iphone 13 की कोई भी सीरीज़ लेना चाहते हैं, iphone 13, iphone 13 Pro, iphone 13 Pro Max, तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप नेहरू प्लेस जाइए। मैं एक शॉप का आप लोगों को यहाँ पर मेंशन कर दूंगा, उनका एड्रेस मेंशन कर दूंगा, उसका मोबाइल नंबर भी आपको दे दूंगा। iphone 13 Pro Max Apple company का अभी तक का सबसे पावरफुल स्मार्टफोन है, क्योंकि इस स्मार्टफोन में कंपनी ने A15 Bionic चिप का उपयोग किया है, जो कि क्वालकॉम कंपनी के स्नैपड्रैगन 888, 888 प्लस और स्नैपड्रैगन के ही एट जेन वन प्रोसेसर जो कि हाल ही में लॉन्च हुआ है, उन दोनों प्रोसेसर से तो आगे है ही, बल्कि एट जेन वन प्रोसेसर को भी कड़ी टक्कर देता है। iphone के स्मार्टफोन को एंड्रॉयड के किसी भी स्मार्टफोन से कंपेयर नहीं करना चाहिए, क्योंकि दोनों ही स्मार्टफोन के जो Operating System है वो बिल्कुल ही अलग हैं। जिस किसी ने भी iphone लेने का प्लान बना लिया है, उनका मन है कि वो iphone ही लेंगे, तो उनको कंपेयर करने की कोई ज़रूरत नहीं है भाई। इस स्मार्टफोन का जो डिस्प्ले साइज है वो 6.7 इंच का है, जो कि iphone की तरफ से सबसे एडवांस और सबसे लेटेस्ट डिस्प्ले का उपयोग किया है। इसमें एडेप्टिव 120 हर्ट्ज की रिफ्रेश रेट वाली डिस्प्ले का उपयोग किया है। स्क्रीन को प्रोटेक्ट करने के लिए कंपनी ने सिरेमिक सील्ड का उपयोग किया है। आइए इस स्मार्टफोन के कैमरा सेगमेंट की बात कर लेते हैं। इसमें कंपनी ने रियर में ट्रिपल कैमरे का सेटअप दिया है और तीनों ही कैमरे 12 मेगापिक्सल के हैं। तीनों ही कैमरे में जो कंपोनेंट लगे हैं, यानी कि जो हार्डवेयर है, वो टॉप नॉच लेवल का है। इसका आप कंपैरिजन ना करें तो ही बेहतर है। यह स्मार्टफोन सबसे बेहतर स्मार्टफोन है। फ्रंट में कंपनी ने 12 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा दिया है, जबकि फोटो लेते हैं तब शायद 7 मेगापिक्सल लिखकर आता है। I don't know why. आपको इस स्मार्टफोन को किसी भी स्मार्टफोन से कंपेयर नहीं करना चाहिए, बल्कि अदर स्मार्टफोन को इस स्मार्टफोन से आप कंपेयर कर सकते हैं, तब भी आपका वह वाला स्मार्टफोन पीछे ही रह जाएगा। अभी आप लोग देख सकते हैं आपके साइड में दो स्मार्टफोन और भी लगे हुए हैं। इन दोनों की भी वीडियो जल्दी ही चैनल पर आने वाली है, जिसमें iphone 13 स्मार्टफोन है और iphone 13 मिनी स्मार्टफोन है। मैंने आपको बता दिया कि ऑफलाइन आप इस स्मार्टफोन को कैसे ले सकते हैं। अगर यह स्मार्टफोन ऑनलाइन भी अवेलेबल होता है तो मैं इसका Best Offer Buy Link इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं आपको दे दूंगा, जहां पर आप क्लिक करके इसको बेस्ट ऑफर में खरीद सकते हैं। इस स्मार्टफोन की अगर बॉडी की बात की जाए तो कंपनी ने स्टेनलेस स्टील का उपयोग किया है, यानी कि चारों तरफ जो आपको बॉडी मिलती है वो स्टेनलेस स्टील की मिलती है और रियर में कंपनी ने ग्लास का उपयोग किया है और फ्रंट में कंपनी ने सिरेमिक शील्ड का उपयोग किया है। लेफ्ट साइड में सबसे पहले म्यूट बटन, उसके नीचे आपको वॉल्यूम रॉकर मिलते हैं और उसके नीचे एक सिम ट्रे मिलती है। राइट साइड में कंपनी ने पावर बटन लगा कर दिया है। मैं इस फोन से एक सेल्फी लेकर आप लोगों को दिखाता हूं और उसके बाद उस सेल्फी को मैं जूम करता हूं। आप लोग इसकी क्वालिटी देख सकते हैं कितनी ज़्यादा क्लियर है। और इसी के साथ साथ अब मैं आपको इसकी डिटेल दिखा देता हूं कि जब ये कैप्चर करता है कोई भी फ़ोटो को तो कितनी डिटेल यहाँ पर देता है। apple कंपनी के इतिहास में सबसे ज़्यादा बैटरी यानी कि सबसे ज़्यादा कैपेसिटी वाली बैटरी देने का जो खिताब है वो इसी स्मार्टफोन को हासिल हुआ है। इस स्मार्टफोन में कंपनी ने लगभग तैंतालीस सौ एम एच की बैटरी लगाकर दी है, जो कि 20 वॉट की फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करती है, जो कि मेरे हिसाब से बहुत कम है यार। तो दोस्तों बस फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। मुझे उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आई होगी, तो जल्दी से इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने फ्रेंड के साथ इसको शेयर कर दीजिए। अगर आपका कोई भी सवाल या फिर कोई भी सुझाव हो कमेंट करना ना भूलिएगा। और अगर अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो technical S H T YouTube channel को आप सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस और इंपॉर्टेंट वीडियोस, जी हाँ भाई इंपॉर्टेंट वीडियोस समय समय पर लाता रहता हूँ। जय हिंद, वंदे मातरम।